इस एक्सप्रेशन का हमें इंटीग्रल integration करना है तो सबसे पहले हमें एक फंक्शन के बारे में पता होना चाहिए जिसको हम beta function कहते हैं। तो बीटा एम एन इसकी जो वैल्यू होती है ये होती है, इंटीग्रल में इसको डिफाइन किया जाता है 0 से 1 इसकी लिमिट होती है x की पावर m माइनस वन और one minus x raise to the power n minus one. यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि यहाँ पर जो है वही यहाँ होना चाहिए और ये जो x है इस ब्रैकेट में वो लीनियर होना चाहिए, यानी कि उसकी पावर 1 होनी चाहिए। अगर ऐसा नहीं है तो हम इसको अप्लाई नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो पावर है, यहाँ पर m माइनस वन है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक पावर आपकी ऐड है और सेम ऐसे ही n के बारे में है। दूसरा, बीटा एम एन की जो वैल्यू होती है वो इक्वल होती है gamma n, sorry gamma m gamma n divided by gamma m plus n, इसके इक्वल होते हैं गामा हाफ। गामा हाफ की जो वैल्यू होती है वो रूट पाई होती है और गामा एन इसकी जो वैल्यू होती है वो एन माइनस वन फैक्टोरियल होती है अगर एन आपका इंटीजर है। तो इस तरह से ये तीन चार जो की पॉइंट्स हैं ये इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने में हमारी हेल्प करेंगे। तो देख लेते हैं हमारा ये इंटीग्रल क्या है। तो यहाँ पर दे रखा है हमें j equal to one upon pi और लिमिट है zero to one t raise to the power minus half और one minus t raise to the power three by two d t. तो ये जो वैल्यू है ये इक्वल टू होगी बीटा माइनस हाफ में वन ऐड करेंगे तो हाफ और ये हो जाएगा फाइव बाई टू। इसकी वैल्यू हमें इवेल्युएट करना होगा। इसके आउटसाइड वन अपॉन पाई भी चल रहा है तो वन अपॉन पाई और ये वैल्यू हो जाएगी one gamma half, gamma half it means root pi, फिर हो जाएगा गामा फाइव बाई टू और इसकी वैल्यू निकालेंगे तो three by two into one by two, फिर रूट पाई यानी कि गामा हाफ, और नीचे में आपका पाई है ही, फिर दोनों का सम यानी कि गामा थ्री, यहाँ पर ये गामा थ्री आ जाएगा और गामा थ्री का जो वैल्यू होगा वो टू होगा, यानी कि फाइनल में आप कह सकते हैं यहाँ पर रूट पाई और रूट पाई मिलके पाई हो जाएगा, ये इससे डिनोमिनेटर वाले से कट जाएगा। न्यूमरेटर में आपको मिलेगा three by four, three by four और डिनोमिनेटर में गामा थ्री की वैल्यू आपकी टू होती है, यानी कि आपको मिला थ्री बाई एट, और अगर इसको आप डेसिमल में कन्वर्ट करते हैं <coughs> तो ज़ीरो पॉइंट थ्री सेवन फाइव, यही इसकी की होगी। तो इस इंटीग्रल का जो वैल्यू है यानी कि जे का वैल्यू है ज़ीरो पॉइंट थ्री सेवन फाइव।